इस समय डेंगू बहुत तेज़ी से फैला हुआ है। कई लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और कई लोग बहुत ही सीरियस है। डेंगू तब घातक हो जाता है जब शरीर में ब्लड प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, क्योंकि यह ब्लड प्लेटलेट्स को कम कर देता है। ब्लड प्लेटलेट्स शरीर में ब्लड का थक्का बनाने में मदद करता है। जब प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है तो नाक से खून बहने लगता है या कोई घाव ठीक नहीं होता। इसके अलावा कई घातक परिणाम हो सकते हैं। यदि कोई डेंगू पेशेंट है और उसे ब्लड प्लेटलेट्स की कमी हो गई तो यह घातक परिणाम दे सकता है। कोई व्यक्ति हॉस्पिटल में एडमिट है और उसको ब्लड प्लेटलेट्स की कमी हो गई तो ये परेशानी खड़ी कर देती है, क्योंकि ब्लड प्लेटलेट्स चढ़ाना इतना आसान नहीं होता। इसलिए मैं जो वीडियो आज दे रही हूँ इसमें ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ाने के उपाय बताने जा रही हूँ। ऐसा क्या आहार लें जिससे ब्लड प्लेटलेट्स तुरंत बढ़ जाए। यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। यदि आपका यह वीडियो शेयर करने से किसी की जान बच जाती है तो आपको कितना पुण्य मिलेगा, क्योंकि ब्लड प्लेटलेट्स चढ़ाना आसान नहीं होता और यदि ब्लड प्लेटलेट्स समय पर न चढ़ाए गए तो व्यक्ति की आनन फानन में मृत्यु हो जाती है। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा खुद देखें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर निर्मला शर्मा और आप देख रहे हैं Sajagnigahein चैनल। तो चलिए चलते हैं आज के वीडियो की ओर। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि ऐसा क्या आहार लें जिससे ब्लड प्लेटलेट्स तुरंत बढ़ जाए। इसमें सबसे पहला है पपीता। पपीते के पत्ते का काढ़ा बनाकर पिएं। पपीते के पत्ते में एक बेहद खास औषधि गुण मौजूद है। दरअसल इसमें एसिटोजेनिन नाम का एक यूनिक फाइटोकेमिकल पाया जाता है जो डेंगू से जूझ रहे मरीजों के घटते प्लेटलेट की संख्या को तेजी से बढ़ाने में कारगर है। इन पत्तियों में ओनॉइड्स और कैरोटीन जैसे कई नेचुरल कंपाउंड मौजूद होते हैं जो सूजन को कम करने और बतौर एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं। आप घर पर पपीते के पत्तियों का रस आसानी से तैयार कर सकती हैं कर सकते हैं। डेंगू के दौरान घटती प्लेटलेट की संख्या को बढ़ाने में मदद करता है पपीते का पत्ता। बस इसके लिए आपको चार से पाँच पत्तों को तोड़ना होगा, फिर उसे पानी में उबालकर काढ़ा बनाना होगा और एक बार काढ़ा तैयार कर लेने के बाद आप उसे एक कप सुबह और एक कप शाम के समय आसानी से ले सकते हैं। दूसरा है रोजाना मुट्ठी भर मुनक्का भिगोकर खाएं। डेंगू के मरीजों को रात भर पानी में मुट्ठी भर मुनक्का भिगोकर सुबह खाना चाहिए। ऐसा करने से इस दौरान शरीर में घट रही प्लेटलेट की संख्या वापस बढ़ने लगती है। दरअसल मुनक्का में आयरन की प्रचुर मात्रा मौजूद होती है और यह एनीमिया के मरीजों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। संतरा, आंवला, नींबू जैसे विटामिन सी से भरपूर आहार लें। इस बीमारी में मरीजों को विटामिन सी के अधिकता वाले फूड्स को अपने खाने में शामिल करना चाहिए। विटामिन सी आपके शरीर में ब्लड प्लेटलेट्स की संख्या को बढ़ाने में मदद करता है। विटामिन सी के लिए आप संतरा, आंवला, नींबू, शिमला मिर्च खा सकते हैं, क्योंकि इन फलों और सब्जियों में विटामिन सी की प्रचुर मात्रा मौजूद है। डेंगू के दौरान और सामान्य दिनों में भी इसे अपने आहार में शामिल करना फायदेमंद साबित हो सकता है। अनार खाएं। अनार में कई जरूरी मिनरल जैसे आयरन और इम्यूनिटी बूस्ट करने वाले न्यूट्रिएंट जैसे एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं। डेंगू के मरीजों को नियमित अनार का सेवन करना चाहिए। ऐसा करने से निश्चित तौर पर उनके शरीर में प्लेटलेट की संख्या में इजाफा होता है।
प्लेटलेट की कमी को दूर करने में काफ़ी मददगार है कीवी। कीवी भी हो सकती है मददगार। इस विदेशी फल में पोटेशियम और विटामिन सी की भरपूर मात्रा मौजूद होती है। ये दोनों न्यूट्रिएंट आपके शरीर में प्लेटलेट की संख्या को तेज़ी से बढ़ाने में मदद करते हैं। यही कारण है कि ज़्यादातर डॉक्टर डेंगू के मरीजों को कीवी खाने की सलाह देते हैं। यह फल डेंगू के मरीजों को एनर्जेटिक बनाए रखने में भी मदद करता है। सलाद में शामिल करें चुकंदर। चुकंदर में मौजूद न्यूट्रिएंट ब्लड प्लेटलेट्स को फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाते हैं। इसलिए डेंगू के मरीज को रोजाना सलाद में चुकंदर खाने की सलाह दी जाती है। आप इसे सूप या जूस में भी शामिल कर सकते हैं। इस बुखार से उबरने के बाद भी वो अपने आहार में इसे शामिल कर सकते हैं, क्योंकि इसे ढेर सारे स्वास्थ्य लाभ मिलते हैं। पालक का सूप या सब्जी भरपूर मात्रा में में विटामिन के पाया जाता है। ये विटामिन प्लेटलेट को बूस्ट करने का काम करता है, इसलिए डेंगू के मरीजों को ज़्यादातर पालक खाने की सलाह दी जाती है। विटामिन के के अलावा पालक में फोलेट भी भरपूर मात्रा में मौजूद होता है, जो शरीर में प्लेटलेट काउंट बढ़ाने और कोशिकाओं के वृद्धि में सहायता करता है। बस ध्यान रखें कि आप इसे कच्चा ना खाएं और न ही इसका जूस पिएं। पालक को हमेशा पकाकर खाना ही फायदेमंद होता है। तेजी से घट रही प्लेटलेट की संख्या को बढ़ाने का काम करता है मेथी पानी। डेंगू के मरीजों में प्लेटलेट की संख्या तेजी से घट रही है तो उन्हें मेथी के बीजों का पानी भी दिया जा सकता है, किंतु यदि वो ब्लड प्रेशर का मरीज है, ब्लड प्रेशर लो रहता है तो डॉक्टर की सलाह से ही मेथी पानी का उपयोग करना चाहिए। मेथी को रात में एक चम्मच भिगो दें और सुबह उसका गिलास में छान कर पानी पी लें। आप इसे चार पाँच घंटे के लिए भिगाएंगे तब भी पर्याप्त है। इस प्रकार मैंने इतने सारे आपको आहार बताया जिससे ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ सकता है। आप ज़रूर इन चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं। ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ाना ना हो, कमी ना हो, ब्लड प्लेटलेट्स की कमी ना हो तब भी आप इन आहारों को ले सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है खून बढ़ाने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो please like, share, subscribe, comment. जय हिंद, वंदे मातरम।